Indian smartphone brand Micromax ने भारत में Micromax in Note 2 launch कर दिया है। नया Micromax in Note 2 budget phone एक flagship design, AMOLED display, 30 watt charger, glass body, inbuilt cooling system जैसे फीचर और बहुत कुछ सहित कई दिलचस्प विशेषताओं के साथ आता है जो यूजर्स को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है। इसके साथ ही Micromax in Note 2 phone Redmi जैसी कंपनियों को बड़ी टक्कर देने के लिए तैयार है। Latest Redmi 10 Prime smartphone में 90 हर्ट्ज Display, 50 मेगापिक्सल का quad camera setup, 6000 mAh battery और बहुत कुछ सहित कई दिलचस्प विशेषताएं के साथ आता है। Micromax वर्तमान में समान कीमत पर Micromax in Note 2 की पेशकश, पेशकश कर रहा है। तो कौन सा इस प्राइस पॉइंट पर सबसे अच्छा स्मार्टफोन है, Redmi 10 Prime या Micromax in Note 2 4G? Budget segment के अगले क्राउन प्रिंस कौन होंगे, आइए इस कंपैरिजन में जानें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rakesh और आप देख रहे हैं Rakesh Tech. Thanks for subscribe. दोनों ही स्मार्टफोन कुछ दिलचस्प डिजाइन पैटर्न के साथ आते हैं। Redmi 10 Prime एक अलग दिखने वाला कैमरा मॉड्यूल प्रदान करता है जिसमें एक एलईडी फ्लैश के साथ एक क्वाड कैमरा सेटअप होता है। सामने की तरफ टॉप सेंटर में एक पंच होल कटआउट है जिसमें एक सेल्फी शूटर है। Redmi 10 Prime handset Bifrost blue, Phantom black और एस्ट्रल व्हाइट जैसे तीन कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। Micromax in Note 2 एक वर्टिकल ओरिएंटेड कैमरा मॉड्यूल के साथ पीछे की तरफ फ्लैगशिप सैमसंग S20 series जैसी डिजाइन के साथ आता है। फोन में Display के सेल्फी के लिए एक पंच होल कटआउट है।
टॉप सेंटर में।
Micromax in Note 2 handset black और ब्राउन जैसे दो कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। डायमेंशन की बात करें तो Redmi 10 Prime smartphone का थिकनेस 9.6 mm और वेट 192 ग्राम है, जबकि Micromax in Note 2 4G का थिकनेस 8.3 mm है और वेट 205 ग्राम है। अभी Redmi 10 Prime smartphone की बैटरी 6000 mAh की है और Micromax in Note 2 की बैटरी 5000 mAh की है, लेकिन Micromax smartphone glass back design के साथ आता है तो स्क्रैचेस आने की संभावना कम रहेगी और हाथों में ज़्यादा प्रीमियम फील होगा। फिर भी केस लगाकर आप यूज़ करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जबकि Redmi 10 Prime smartphone polycarbonate back design के साथ आता है तो स्क्रैचेस आने की संभावना रहेगी, तो केस लगाकर यूज़ करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। दोनों ही स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर आता है। दोनों ही स्मार्टफोन का डिज़ाइन पैटर्न काफ़ी पसंद आने वाला अच्छा है।
आपको डिज़ाइन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। Display की बात करें तो Micromax in Note 2 smartphone में 6.43 इंच का full HD plus AMOLED display है, जबकि Redmi 10 Prime में 6.5 इंच का FHD plus IPS LCD display दिया गया है। दोनों ही स्मार्टफोन्स का स्क्रीन रिजोल्यूशन 2400 into 1080 pixels है। Micromax in Note 2 device 60 hertz के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है, जबकि Redmi 10 Prime 90 hertz के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। Micromax in Note 2 smartphone में आपको 90% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है, जबकि Redmi 10 Prime smartphone में आपको 89% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है। दोनों ही स्मार्टफोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की स्क्रीन प्रोटेक्शन दी गई है, लेकिन Micromax in Note 2 में 550 नीट्स की थोड़ी बढ़िया ब्राइटनेस आपको मिलती है, जबकि Redmi 10 Prime में 400 नीट्स की ब्राइटनेस मिलती है। तो Micromax in Note 2 device में Display की क्वालिटी इस प्राइस पॉइंट पर सबसे बढ़िया है। दोनों ही स्मार्टफोन्स में टच सैम्पलिंग रेट कहीं मेंशन नहीं किया गया है। Performance के रेफरेंस में दोनों ही स्मार्टफोन मीडियाटेक के प्रोसेसर के साथ और 12 एन एम टेक्नोलॉजी के साथ ही आते हैं, लेकिन Micromax in Note 2 थोड़े बेहतर MediaTek Helio G ninety five chipset processor द्वारा संचालित है, जिसे माली जी सेवेंटी सिक्स जी पी यू के साथ इंटीग्रेट किया गया है। Micromax in Note 2 का अंततः स्कोर 2.95 लाख के आसपास आता है। यह फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी की इंटरनल स्टोरेज के साथ आज की तारीख में केवल एक ही मॉडल में अवेलेबल है। Micromax in Note 2 smartphone stock Android पर चलता है, जो एंड्रॉयड 11 पर आधारित है, जबकि Redmi 10 Prime first time MediaTek Helio G eighty eight processor द्वारा संचालित है, जिसे माली जी फिफ्टी टू के साथ इंटीग्रेट किया गया है। जी एटी एट का प्रोसेसर जी एटी फाइव से थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है। Redmi 10 Prime का अंततः स्कोर 2.38 लाख के आसपास आता है। Redmi 10 Prime smartphone दो model four G B RAM plus sixty four G B और six G B RAM plus one twenty eight G B internal storage ऐसे दो वेरिएंट में अवेलेबल है। यह एंड्रॉयड 11 पर M I U I twelve point five operating system पर चलता है। दोनों ही smartphones L P D D R four X RAM type के साथ आते हैं, लेकिन Redmi 10 Prime का स्टोरेज टाइप E M M C 5.1 है, जबकि Micromax in Note 2 का स्टोरेज टाइप UFS 2.1 है। तो Micromax in Note 2 में रीड और राइट की स्पीड आपको ज़्यादा मिलेगी और gaming experience Micromax in Note 2 में आपको ज़्यादा अच्छा मिलेगा, क्योंकि जी नाइन्टी फाइव का प्रोसेसर आपको बढ़िया लेवल का बढ़िया गेमिंग एक्सपीरियंस कराएगा और हीटिंग का इश्यू भी नहीं आएगा, क्योंकि Micromax ने स्मार्टफोन में inbuilt liquid cooling technology provide की है, तो गेमिंग में कोई प्रॉब्लम शायद नहीं आएगा।
Redmi 10 Prime में ब्लॉटवेयर आपको ज़्यादा मिलेंगे, जिसे आप अनइंस्टॉल कर पाओगे, जो एक सोचने वाली बात है। जबकि Micromax in Note 2 में कोई एडवर्टाइजमेंट और ब्लॉटवेयर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। एकदम स्टॉक एंड्रॉयड वाला क्लीन एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। कस्टमाइजेशन दोनों ही स्मार्टफोन में आपको अच्छे मिलते हैं, जो अच्छी बात है। दोनों ही स्मार्टफोन में टच सैम्पलिंग रेट कहीं मेंशन नहीं किया गया है। कैमरों के रेफरेंस में दोनों ही स्मार्टफोन में क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। Redmi 10 Prime पीछे की तरफ डुअल फ्लैश के साथ क्वाड कैमरा सेटअप प्रदान करता है, जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle sensor, 2 megapixel का मेट्रो मैक्रो शूटर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। सेल्फी और वीडियो कॉल के लिए फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है, जो इस प्राइस पॉइंट पर थोड़ा कम लगता है। आपकी क्या राय है दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताएं। जबकि Micromax in Note 2 में भी फ्लैश के साथ 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 5 मेगापिक्सल का ultra wide angle sensor, 2 megapixel का मैक्रो शूटर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। Device panorama, burst mode, time lapse photography, face beauty, night mode, slow motion और QR code sensor pro mode को सपोर्ट करता है। सेल्फी और वीडियो कॉल के लिए फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। 4K recording आप दोनों ही स्मार्टफोन में कर सकते हो। अगर आप सेल्फी के शौकीन हो तो Micromax in Note 2 आपके लिए बढ़िया रहेगा, क्योंकि 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको बढ़िया रिजल्ट देगा, जिसमें डिटेलिंग आपको अच्छी मिलेगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। Redmi 10 Prime को 6000 mAh की मैसिव बैटरी द्वारा चार्ज किया जाता है और यह 18 वॉट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट प्रदान करता है, लेकिन बॉक्स में केवल 22.5 वॉट चार्जर के साथ आएगा। दूसरी ओर Micromax in Note 2 5000 mAh की मैसिव बैटरी के साथ आता है, लेकिन इसके लिए 30 watt adapter fast charging support के साथ आएगा, जो Micromax in Note 2 को 25 मिनट्स में 50% चार्ज कर सकता है, ऐसा कंपनी का दावा है। रिवर्स चार्जिंग दोनों ही स्मार्टफोन सपोर्ट करते हैं। कनेक्टिविटी के लिहाज से दोनों ही स्मार्टफोन में डेडिकेटेड ट्रिपल सिम स्लॉट यानी SIM 1, SIM 2 plus SD card install आप कर सकते हैं। WiFi, Bluetooth, V five point one, U S B type C port और एक three point five M M headphone jack का सपोर्ट आपको दोनों ही स्मार्टफोन में दिया गया है। जबकि Redmi 10 Prime में आपको एक्स्ट्रा फीचर हमेशा की तरह इंफ्रारेड एयर ब्लास्टर मिलता है, जिसे आप रिमोट ऐप के माध्यम से आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। Redmi 10 Prime आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है, जबकि Micromax in Note 2 में आपको सिंगल स्पीकर मिलेगा। साइड फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दोनों ही स्मार्टफोन में फास्ट काम करते हैं। Redmi 10 Prime के सेंसर्स में fast side fingerprint sensor, proximity sensor, ambient light sensor, accelerometer, electronic compass और आईआर ब्लास्टर मिलता है, जबकि Micromax in Note 2 4G के सेंसर में ultra fast side fingerprint sensor, proximity sensor, light sensor, magnetic induction sensor, acceleration sensor और गायरोमीटर सेंसर मिलते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन की कीमत के बारे में बात करें तो Redmi 10 Prime four G B RAM plus sixty four G B variant के लिए
12,999 रुपीज़
की कीमत के साथ आज की डेट में अवेलेबल है। Six G B RAM plus one twenty eight G B वाले मॉडल की कीमत
14,999 रुपीज़ में।
आज की डेट में अवेलेबल है। Micromax in Note 2 की price four G B RAM plus sixty four G B storage वाले केवल एक ही मॉडल के लिए thirteen thousand four hundred ninety nine rupees में अवेलेबल है, लेकिन इंट्रोडक्टरी लिमिटेड ऑफर के तहत आज की डेट में आप उसे twelve thousand eight hundred twenty four rupees में खरीद सकते हैं। तो वास्तव में कौन सा बेहतर है? दोनों स्मार्टफोन इस बार काफ़ी करीब आ गए हैं क्योंकि दोनों में आमने सामने की टक्कर है। Redmi 10 Prime IPS LCD display के साथ आता है, हालांकि आपको 90 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट मिलता है। Performance के मामले में Micromax in Note 2 में आपको प्रोसेसर Redmi से ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है। फास्ट चार्जिंग 30 वाट का सपोर्ट देखने को मिलता है, ज़्यादा क्लीन स्टॉक एंड्रॉयड वाला एक्सपीरियंस आपको देगा, तो Redmi 10 Prime की तुलना में थोड़ा फ़ायदा है। लेकिन Redmi 10 Prime camera विभाग में अपने 50 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरा सेटअप के साथ अच्छा करता है। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, लेकिन सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल का ही है और प्रोसेसर भी इतना पावरफुल नहीं है। अगर आपकी प्रायोरिटी सिक्स थाउजेंड एम एच की मैसिव बैटरी, 50 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, 90 हर्ट्ज का display, IR blaster, dual speaker और Redmi के शौकीन हैं तो आप Redmi 10 Prime definitely खरीद सकते हैं। और अगर Performance और गेमिंग और ज़्यादा बढ़िया चाहिए, एमोलेड Display चाहिए, लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी चाहिए, बेटर सीपीयू, स्टॉक एंड्रॉयड वाला clean experience, glass back finish with glamorous sets, better 16 megapixel का सेल्फी कैमरा, 30 वाट का फास्ट डार्ट चार्जर और UFS 2.1 का स्टोरेज टाइप ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप Micromax in Note 2 को 12,824 रुपीज़ में लिमिटेड इंट्रोडक्टरी प्राइस ऑफर के तहत flipkart dot com से खरीद सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि काफ़ी लोग आपकी कमेंट को कंसिडर करते हैं तो उनको भी हेल्प मिल जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबा के बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेशन से बड़ी बेहतरीन वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, मज़े में रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।